नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है फिर से आपके अपने चैनल Encyclogk में। इस वीडियो में हम वायुमंडल की संरचना के बारे में जानेंगे। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इस तरह की बहुत सारी अच्छी अच्छी वीडियोस हम आपके लिए लाते रहेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जो हमारा वायुमंडल है उसको हमने कितनी लेयर्स में बांटा हुआ है? Troposphere, stratosphere, mesosphere, exosphere. Troposphere, stratosphere, ozonosphere, ionosphere और एक्सोस्फीयर। जो क्षोभ मंडल troposphere को बोलते हैं क्षोभ मंडल, जिसके अंदर सारी मौसमी घटनाएं घटित होती हैं। जबकि जो हमारा स्ट्रेटोस्फीयर होता है वो उसको हम समताप मंडल बोलते हैं, जिसके अंदर हमारे एरोप्लेन्स और जो जेट प्लेन है उनके लिए ये आइडियल होती है, वो उड़ान इसी में भरते हैं। उसके बाद आती है हमारी ओजोनोस्फीयर, ओजोन मंडल। ओजोन गैस की परत पाई जाती है इसमें, जो सनलाइट में जो यूवी रेज होती हैं, अल्ट्रावायलेट रेज, पराबैंगनी किरणें, वो उनको अवशोषित करती है, उनको एब्जॉर्ब करती है। फिर हमारा ionosphere आता है, जिसको हम आयन मंडल बोलते हैं, जिसकी वजह से हमारे रेडियो, रडार, टेलीफोन, टेलीविज़न, ये सब सुविधाएं प्राप्त होती हैं हमें ionosphere की वजह से ही। और सबसे बाद में आता है हमारा exosphere, जिसको हम बहिर्मंडल बोलते हैं। इसमें हमारे अंतरिक्ष यात्री और उपग्रह पृथ्वी की परिक्रमा कर रहे होते हैं, जो पृथ्वी के चारों ओर घूमते रहते हैं, वो exosphere में होते हैं। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार दोस्तों।